जय हिंद दोस्तों, मन बहुत दुखी है, स्वागत शब्द बोलने का दिल ही नहीं है। कैसे स्वागत करूं जब देश के चालीस जवान हमेशा के लिए सो गए। Pulwama attack ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया, हिलाकर रख दिया हर एक भारतीय को जिसके अंदर देश को लेकर प्रेम की भावना है। Pulwama attack के बाद बहुत प्रतिक्रियाएं आई जनता से। लोग मरने को तैयार खड़े हैं, खून का बदला खून से लेने को तैयार खड़े हैं। इसी दौरान मार्केट में एक न्यूज़ चैनल को देखा जो लोगों से, अच्छे पढ़े लिखे लोगों से ये पूछ रहा था कि क्या आप जानते हैं कि C R P F B S F क्या है। दोस्तों, बहुत दुख हुआ जानकर कि लोगों को पता ही नहीं है कि क्या होता है सीआरपीएफ़, क्या होता है बीएसएफ़ और क्या होती है Indian Army. तो बस एक छोटी सी पहल मन में आई लोगों को बताने की कि आखिर कौन है वो लोग जिनके कारण आप अपने घरों में चैन से सो पा रहे हैं। दोस्तों, भारत में भारतीय सेना और सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स ऐसे दो डिपार्टमेंट हैं जो भारत और भारत के सीमावर्ती इलाकों की सुरक्षा व्यवस्था अपने जिम्मे लिए हुए हैं। हमारी भारतीय सेना भारतीय रक्षा मंत्रालय के अधीन आती है, जबकि सेंट्रल आर्म फोर्स के विभाग जैसे C R P F, I T B P, B S F, Assam rifles और एस एस बी आदि गृह मंत्रालय के अंदर आते हैं। ये दोनों विभाग ही भारतीय सुरक्षा के लिए सदैव तत्पर रहते हैं। हालांकि ये विभाग बिल्कुल ही अलग हैं और इनसे मिलने वाली सुरक्षा भी बिल्कुल अलग है, परंतु फिर भी दोनों ही देश की सुरक्षा में बहुत अहम भूमिका निभाते हैं। जहां एक तरफ भारतीय सेना युद्ध के समय मोर्चा संभालती है, वहीं बॉर्डर के इलाकों में शांति के समय देश की आंतरिक सुरक्षा के लिए, देश में आतंकवाद से निपटने के लिए और आतंकी गतिविधियों को रोकने के लिए वी I P security की जिम्मेदारी इन सब अर्धसैनिक बलों की ही होती है। बीएसएफ़ और सीआरपीएफ़ दोनों सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स के ही दो अलग अलग डिपार्टमेंट हैं जो कि गृह मंत्रालय के अधीन होकर कार्य करते हैं, परंतु इनके कुछ अपने विशेष कार्य हैं जो इस प्रकार से हैं। अगर मैं बीएसएफ़ की बात करूं तो बीएसएफ़ होता है सीमा सुरक्षा बल या बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, देश के प्रमुख अर्धसैनिक बलों में से एक है। इस भारतीय सुरक्षा बल का गठन उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ था और यह वर्तमान में विश्व का सबसे बड़ा सीमा सुरक्षा बल भी है। देश में मौजूद सीमा सुरक्षा बल के जवानों की जिम्मेदारी शांति के समय देश के सीमावर्ती इलाकों की सतत निगरानी कर उनकी रक्षा करना और अंतर्राष्ट्रीय अपराध को रोकना है। सीमा पर होने वाले अपराध जैसे तस्करी, घुसपैठ और अन्य अवैध गतिविधियों को रोकने की जिम्मेदारी भी इसी विभाग ने अपने कंधों पर ली हुई है।
क्या आप जानते हैं कि हमारे देश की सीमा छह हज़ार तीन सौ पचासी किलोमीटर लंबे इलाकों में फैली हुई है, जिसमें रेगिस्तान, नदियां और हिम क्षेत्र शामिल हैं और बीएसएफ़ के जवान हर परिस्थिति में इन इलाकों की सुरक्षा करते हैं और उन क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को सुरक्षा का एहसास करवाते हैं। दोस्तों, अगर मैं सीआरपीएफ़ की बात करूं तो सीआरपीएफ़ का पूरा नाम है केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल, यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। यह भारत के सशक्त पुलिस बलों में से सबसे बड़ा है और इसकी जिम्मेदारी कानून बनाए रखने और आतंकवाद में पुलिस कार्यवाही में सहायता करना है। भारतीय सुरक्षा का यह विभाग आज़ादी के पहले ही अस्तित्व में आ गया था और साल उन्नीस सौ उनचालीस में इसे क्राउन प्रतिनिधि पुलिस के रूप में मान्यता मिल गई थी। इसके बाद भारत की स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ उनचास में इस पर सीआरपीएफ़ के अधिनियम लागू हुए। दो सौ तीस बटालियन के साथ यह हमारे देश का सबसे बड़ा बल है। दोस्तों, मैं थोड़ा सा डिफरेंस आपको बताती हूँ बीएसएफ़ और सीआरपीएफ़ में क्या डिफरेंस होता है। ये दोनों ही सुरक्षा बल गृह मंत्रालय के अधीनस्थ होकर काम करते हैं, परंतु सीआरपीएफ़ का गठन आज़ादी के पूर्व का है, जबकि बीएसएफ़ का गठन उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाक युद्ध में सीमावर्ती क्षेत्रों में खतरों से निपटने की असमर्थता के बाद हुआ था। नंबर टू, बीएसएफ़ का काम शांति के समय हमारी बॉर्डर की निगरानी करना है, जबकि सीआरपीएफ़ का काम संविधान की सर्वोच्चता को बरकरार करते हुए राष्ट्रीय अखंडता और सामाजिक सद्भाव को ध्यान में रखते हुए प्रभावी ढंग से और कुशलतापूर्वक कानून व्यवस्था, लोक व्यवस्था और आंतरिक सुरक्षा को बनाए रखना है। इस समय बीएसएफ़ की एक सौ अट्ठासी बटालियन है और लगभग ढाई लाख जवान इसका हिस्सा हैं, जिन्हें भारतीय क्षेत्रों की रक्षा की पहली दीवार कहा जाता है। सीआरपीएफ़ भी बहुत बड़ा विभाग है, इसमें दो सौ छियालीस बटालियन है और करीब एक लाख पैंसठ हजार जवान कार्यरत हैं। इस प्रकार आप समझ सकते हैं कि भारतीय सुरक्षा की जिम्मेदारी कितनी बड़ी है। हम केवल भारतीय सेना को अच्छे से जानते हैं और समझते हैं, परंतु इनके अतिरिक्त भी कुछ ऐसे डिपार्टमेंट हैं जो भारत की सुरक्षा में अपनी जान दांव पर लगाए हुए हैं। जब अन्य विभागों के जवान शांति के समय और अन्य जगहों पर अपनी सेवा देते हैं, तभी भारतीय सेना के जवान अपनी ट्रेनिंग को पूरी कर युद्ध के समय अपना बेहतरीन प्रदर्शन कर पाते हैं। सो दोस्तों, ये था बीएसएफ़ और सीआरपीएफ़ क्या होता है और इनमें क्या डिफरेंस होता है। इस वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लोगों को बताएं कि हमको पता होना चाहिए कि कौन है वो लोग जिनके कारण आप चैन की नींद सो पाते हैं। जय हिंद, जय भारत।